हेलो माय फ्रेंड्स, कैसे हो दोस्तों? पिछले कुछ दिनों से मैं जब भी अखबार उठाकर देखता हूं तो एक खबर मुझे देखने को जरूर मिलती है। Paytm KYC को अपडेट के नाम पर लोगों से लाखों रुपए की ठगी की जा रही है। दोस्तों, जब भी मैं खबर पढ़ता हूं तो बड़ा दुख होता है, क्योंकि आपकी मेहनत की कमाई आपकी आंखों के सामने आपके ही अकाउंट से कोई दूसरा इसे चुरा ले जाता है और आप कुछ नहीं कर पाते। दोस्तों, आज की वीडियो मैंने सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाई है ताकि इस तरह की ठगी को रोका जा सके। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल करके बताऊंगा कि किस तरह से ये साइबर ठग आपसे Paytm KYC को लेकर के ठगी करते हैं और आपको क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए ताकि आने वाले दिनों के अंदर आप भी इस तरह की ठगी से बच सके। दोस्तों, रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और नए व्यूअर से रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो TechnoBaazi को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन में ऑल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलते रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर Paytm की KYC का अपडेट का मैसेज अगर आप लोगों को रिसीव हो चुका है तो आपको सावधान हो जाने की जरूरत है, क्योंकि ठगी का अगला शिकार आप भी हो सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपके मोबाइल पर एक मैसेज आता है जिसके अंदर लिखा हुआ होता है कि Paytm की KYC कंप्लीट ना हो जाने की वजह से आपका अकाउंट स्टॉप कर दिया गया है और आपको नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क करना है ताकि आप अपनी KYC को कंप्लीट कर सकें। मैसेज के अंदर जो मोबाइल नंबर दिया हुआ होता है, अगर आप इसे ट्रू कॉलर में सर्च करते हैं तो ये Paytm KYC सेंटर के नाम से ही आपको दिखाता है। ये साइबर ठग इतने होशियार होते हैं कि इन्होंने इस नंबर को Paytm KYC सेंटर के नाम से ट्रू कॉलर के अंदर रजिस्टर किया हुआ होता है, इसलिए आपको यकीन हो जाता है कि ये जेन्युइन नंबर है और Paytm KYC update सेंटर का ही नंबर है और आप इनकी बातों में आकर के इनको फोन लगा देते हैं। दोस्तों, सारी कहानी यहीं से ही स्टार्ट हो जाती है। जैसे ही आप इन फोन नंबर पे फोन करते हैं तो सामने वाला व्यक्ति आपकी KYC कंप्लीट करने के नाम पर आपको कहता है कि आपको गूगल प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड करनी होगी, टीम वीवर या फिर क्विक सपोर्ट या फिर वो एनीडेस्क नाम से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करवाता है। दोस्तों, ये एप्लीकेशन रिमोट डेस्कटॉप की एप्लीकेशंस होती है जो कि आपकी डिवाइस को रिमोटली किसी दूसरे को देखने की या फिर इस्तेमाल करने की परमिशन दे देती है। चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताता हूं कि ये ऐप्स किस तरह काम करती है और ये ठग इन ऐप्स का इस्तेमाल करके किस तरह से आपसे ठगी करते हैं।
फ्रेंड्स, लेफ्ट हैंड पर है मेरा मोबाइल और राइट हैंड पर है साइबर ठग वाला मोबाइल, ठीक है। तो अभी ये आपसे क्विक सपोर्ट एनीडेस्क या फिर इसी तरह की कोई रिमोट डेस्कटॉप ऐप इंस्टॉल करवाते हैं और इंस्टॉल करवाने के बाद आपसे ओपन करवाते हैं। ओपन करवाने के बाद इसके अंदर एक आईडी जनरेट होती है जो कि ये आपसे पूछते हैं। पूछने के बाद ये अपने कंप्यूटर सिस्टम पर या फिर अपने मोबाइल सिस्टम पर आप वाली आईडी को इंसर्ट करते हैं और इंसर्ट करने के बाद ये रिमोटली आपके डिवाइस को एक्सेस करने की परमिशन मांगते हैं। आपके मोबाइल पर एक परमिशन आती है जिसे आपको अलाउ करने के लिए कहा जाता है। तो जैसे कि आप देखते हैं अलाउ रिमोट सपोर्ट, इसको आपको अलाउ करने के लिए कहा जाता है और जैसे ही आप इसे अलाउ करते हैं तो आपके मोबाइल की स्क्रीन सामने वाले के पास यानी साइबर ठग के पास चली जाती है और हूबहू वही स्क्रीन वो देख रहा होता है। आप क्या कर रहे हैं, आपके मोबाइल पर क्या चल रहा है, वो सब कुछ चीज़ देख सकता है। यहाँ तक ही वो आपके मोबाइल को कंट्रोल भी कर सकता है। इसके बाद आपसे कहा जाता है कि आपको अपने Paytm वॉलेट के अंदर पाँच रुपये या दस रुपये का अमाउंट अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड से ऐड करना होगा। इसके लिए वो आपके Paytm अकाउंट के वॉलेट में आपसे पैसे ऐड करवाने के लिए कहते हैं। आप सिंपली पाँच रुपये का अमाउंट आप ऐड करने के लिए कहा जाता है आपको, और इसके बाद जैसे आप उसमें ऐड पे क्लिक करते हैं तो आपसे डेबिट या क्रेडिट कार्ड की डिटेल डालने के लिए कहा जाता है। यहाँ पर वो कहते हैं कि आपके इसके अंदर जो सेव कार्ड है उनका इस्तेमाल आपको नहीं करना है, आपको दोबारा मैनुअली इसके अंदर कार्ड डिटेल डालनी है। और जैसे ही आप इसमें कार्ड डिटेल डालते हैं तो सामने वाला व्यक्ति वो डिटेल भी देख रहा होता है। आपकी पूरी कार्ड की डिटेल, आपकी एक्सपायरी डेट, इसके अंदर सीवीवी, मोबाइल पर आया हुआ ओटीपी, सभी की जानकारी सामने वाले व्यक्ति को हो जाती है और इसी तरह से वो साइबर ठगी को अंजाम दे सकता है। ये तो सिर्फ थी देखने की बात। इतना ही नहीं दोस्तों, वो सिर्फ आपके मोबाइल की स्क्रीन को देख ही नहीं सकता बल्कि उसे कंट्रोल भी कर सकता है। आपके मोबाइल की स्क्रीन के अंदर क्या चल रहा है वो उसे कंट्रोल कर सकता है। आपके मोबाइल में कौन-कौन सी ऐप इंस्टॉल है वो उसे देख सकता है, उसमें मॉडिफिकेशन कर सकता है। आपने जो इसके अंदर अमाउंट डाला है वो उसके अंदर फेर बदल भी कर सकता है। पाँच रुपये को दस हज़ार भी बना सकता है और दस हज़ार को पचास हज़ार भी बना सकता है। और इसके बाद वो अगर आपके यूपीआई को इस्तेमाल करना चाहे तो वो यूपीआई को भी ईजिली इस्तेमाल कर सकता है। साइबर ठग अननोन लोकेशन पर होते हुए भी आपके मोबाइल को ऑपरेट कर रहा है और इसकी भनक आपको होते हुए भी आप कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आपको लगता है कि वो आपको टेक्निकल सपोर्ट दे रहा है, आपकी KYC को कंप्लीट करवा रहा है। यहाँ पर वो आपके यूपीआई को इस्तेमाल कर सकता है और आपसे कह सकता है कि आप अपने यूपीआई का इस्तेमाल करके पाँच रुपये का ट्रांजैक्शन कीजिए और सिंपली वो आपके यूपीआई के पासवर्ड को देख लेता है और उसके बाद वो ठगी को अंजाम दे सकता है।
दोस्तों, अगर आपके पास मैसेज आ चुका है और आपको पता नहीं है कि आपने अपनी Paytm की KYC को कंप्लीट किया है या नहीं किया है, या फिर आप अपने Paytm की KYC का स्टेटस जानना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको अपने Paytm को लॉगिन करना होगा और लॉगिन करने के बाद लेफ्ट हैंड साइड पे जो तीन डॉट नजर आते हैं उस पर आपको क्लिक करना होगा। वहां पर आपका नाम और आपके मोबाइल नंबर के साथ में अगर ब्लू कलर का टिक आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपकी Paytm की KYC कंप्लीट है और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर वहां पे अनफॉर्चुनेटली ब्लू टिक नहीं आता है तो इसका मतलब यह है कि आपकी KYC कंप्लीट नहीं है और आपको KYC कंप्लीट करवानी होगी। किस तरह से आप अपनी KYC को कंप्लीट करवा सकते हैं इसका प्रोसेस भी मैं आपको बता देता हूं।
तो सबसे पहले आपको Paytm ऐप को ओपन करना होगा और अपनी लोकेशन सर्विस को ऑन कर देना होगा। इसके बाद आपको मिड रोल ऐप के अंदर नियर KYC पॉइंट्स का एक ऑप्शन नजर आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके आसपास जितने भी KYC के सेंटर होंगे Paytm वाले, उनकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। इनमें से जो भी आपको पास पड़ता है या फिर जिस पे भी आप जाना चाहते हैं, यहाँ इस सेंटर पर आधार कार्ड से आप अपनी Paytm की KYC को अपडेट करवा सकते हैं।
अगर आप आधार कार्ड से Paytm की KYC को अपडेट नहीं करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन नज़र आता है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन नज़र आएगा जिसके अंदर आप अपने पैन कार्ड और पैन कार्ड के साथ में आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट या फिर वोटर आईडी कार्ड या फिर आपका अगर आपके पास नरेगा कार्ड है तो उससे अपनी Paytm की KYC को अपडेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको आपका स्टेट सेलेक्ट करना होगा। तो मैं यहाँ राजस्थान में रहता हूँ तो राजस्थान सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, तो यहाँ पर मैं जयपुर का रहने वाला हूँ तो जयपुर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसी तरह से आपको भी सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद बिना आधार कार्ड के आप किन किन सेंटर्स पर किन किन तारीख को अपनी Paytm की KYC को अपडेट करवा सकते हैं, इसकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पर आप संबंधित सेंटर पर जाकर अपनी Paytm की KYC को अपडेट करवा सकते हैं।
दोस्तों, वीडियो देख करके आप समझ ही गए होंगे कि आपको साइबर ठगी से किस तरह से बचना है। सबसे पहली चीज तो अगर आपके पास Paytm की KYC update का मैसेज आता है तो आपको उस पर यकीन ही नहीं करना है। पहली बात तो अगर आप यकीन कर भी लेते हैं तो मैंने आपको वीडियो में बता दिया है कि किस तरह से आप खुद ही चेक कर सकते हैं कि आपकी Paytm की KYC update है या नहीं है। नहीं है तो किस तरह से आप अपनी Paytm की KYC को अपडेट करवा सकते हैं। दूसरी चीज, किसी भी टेक्निकल सपोर्ट के नाम पर या फिर किसी भी अननोन व्यक्ति को आपके रिमोट डेस्कटॉप ऐप का आईडी नहीं बताना है, किसी को भी अपने डिवाइस का रिमोट कंट्रोल नहीं देना है जब तक आप उस पर पूरी तरह से भरोसा नहीं करते हैं। दोस्तों, इन टिप्स को ध्यान में रखकर आप साइबर ठगी से बच सकते हैं। सिर्फ Paytm की नहीं, किसी भी तरह की साइबर ठगी से आप बच सकते हैं। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि साइबर ठग आपको एक लिंक भेजते हैं और इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ अपने यूपीआई का पासवर्ड डालना होता है और उसके बाद आपके बैंक अकाउंट से पैसे विड्रॉल हो जाते हैं। दोस्तों, ये लिंक रिक्वेस्ट मनी का होता है, जिसके अंदर क्या होता है कि सामने वाला ठग आपसे मनी की डिमांड करता है और उसके बाद वो एक लिंक सेंड करता है जिस पे क्लिक करने के बाद अगर आपने उसका यूपीआई पेमेंट कर दिया तो सामने वाले व्यक्ति को वो अमाउंट चला जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है कि आप ठगी का शिकार हो गए। तो इसलिए आपको यह भी ध्यान में रखना है कि किसी भी अननोन लिंक पर क्लिक नहीं करना है, तो आप साइबर ठगी से बच सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर ये वीडियो आपके किसी फैमिली मेंबर फ्रेंड्स के काम की है या फिर आप उन्हें साइबर ठगी से अवगत करवाना चाहते हैं तो ये वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, मुझे कमेंट्स में जरूर लिख के बताइएगा कि ये वीडियो किन किन लोगों के काम आई और किन किन लोगों को साइबर ठगी से शिकार होने से बचा पाई। दोस्तों, मुझे जानकर खुशी होगी अगर मैं एक भी व्यक्ति को साइबर ठगी का शिकार होने से बचा पाऊं। दोस्तों, फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी टेक्निकल टॉपिक के साथ। तब तक इजाजत दीजिए। जय हिंद।